नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Sarkari Today News के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आप सभी के लिए बड़ी खुशखबरी है क्योंकि दिसंबर 2023 के महीने में आ चुकी है पांच नई सरकारी नौकरियां। जी हां दोस्तों, अगर आप एक सरकारी नौकरी पाना चाहते हैं तो दिसंबर के इस महीने में आप सभी के लिए पांच नई सरकारी नौकरी के फॉर्म निकल चुके हैं। अगर आप आवेदन करते हैं तो 100% आपको एक सरकारी नौकरी मिल सकती है। तो अगर आप बेरोजगार हैं, शिक्षित हैं, अगर आप कक्षा दसवीं बारहवीं या स्नातक पास हैं, सरकारी नौकरी की तलाश है, सरकारी नौकरी पाना चाहते हैं तो दिसंबर के इस महीने की जो सरकारी नौकरी निकाली गई है सरकारी विभागों की तरफ से, उन भर्तियों के लिए आज ही अभी के अभी आवेदन जरूर कीजिएगा क्योंकि आपको सीधी भर्ती के माध्यम से नौकरी मिलने वाली है। तो सुनहरा मौका है आप सभी को नौकरी पाने का, आवेदन जरूर कीजिएगा। तो आवेदन शुरू हो चुके हैं, अगर अभी तक आपने अप्लाई नहीं किया है तो अप्लाई जरूर कीजिएगा, बट उससे पहले वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। संपूर्ण भर्तियों की जानकारी हम आपको देंगे स्टेप बाय स्टेप। और जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें, दोस्तों में ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। रोजाना सरकारी भर्तियों की जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाइएगा। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं दिसंबर 2023 के महीने की बम्पर भर्तियों के बारे में, जिनकी नई भर्ती की नई सूचना जारी हो चुकी है। पांच नई सरकारी नौकरी के फॉर्म निकल चुके हैं जिनके आवेदन भी शुरू हो चुके हैं। पदों की बात की जाए तो पिछहत्तर हजार पदों पर यह भर्तियां निकाली गई है, जिसके लिए कक्षा दसवीं से बारहवीं और स्नातक और आईटीआई पास सभी अभ्यर्थी जो हैं आवेदन कर सकते हैं। ऑल ओवर इंडिया की भर्ती है, संपूर्ण भारत से आवेदन मांगे जा रहे हैं। तो दोस्तों अगर आप भारत के किसी भी राज्य या जिले में रहते हैं तो आप सभी अभ्यर्थी, महिला पुरुष, मेल फीमेल, लड़के लड़कियां जो हैं आवेदन कर सकते हैं। आवेदन केवल इकतीस दिसंबर तक चलेंगे। तो आवेदन शुरू हो चुके हैं, इकतीस दिसंबर 2023 इसकी आवेदन की अंतिम तिथि है। तो चलिए अन्य सभी जानकारी के लिए सीधा आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर लेके चलते हैं। स्टेप बाय स्टेप आपको संपूर्ण भर्ती की जानकारी देंगे ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से। तो दोस्तों हमारी जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो है Sarkari Today News dot com. यहाँ पर आपको सबसे पहले नई भर्तियों की जानकारी दी जाती है। आप चाहें तो इसे गूगल में भी टाइप करके सर्च कर सकते हैं। जैसे दोस्तों आप सर्च करेंगे आप सीधा हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर आ जाएंगे। तो एक एक करके आपको भर्तियों की जानकारी देंगे। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं एयर इंडिया की नई भर्ती के बारे में। दोस्तों Air India air transport services limited की तरफ से आ चुकी है नई भर्ती। अलग अलग पदों पर भर्ती है। कुल मिला के आठ सौ अट्ठाईस पद यहां पर जारी किए गए हैं। यहां पर जो पद हैं ड्यूटी मैनेजर के हैं और ड्यूटी ऑफिसर के हैं, डिप्यूटी मैनेजर रैंप मेंटेनेंस के हैं, जूनियर ऑफिसर के हैं, सीनियर कस्टमर सर्विस एग्जीक्यूटिव के हैं, कस्टमर सर्विस एग्जीक्यूटिव के हैं, रैंप सर्विस एग्जीक्यूटिव के हैं और utility agent cum ramp driver के पद हैं। कुल मिला के आठ सौ अट्ठाईस पदों पर यह भर्ती निकाली गई है। ये जो भर्ती है दोस्तों ऑल इंडिया की भर्ती है, यानी कि भारत के किसी भी राज्य या जिले में आप रहते हैं तो आप सभी अभ्यर्थी जो हैं आवेदन कर सकते हैं, मेल फीमेल लड़के लड़कियां, ठीक है। वहीं दोस्तों इस भर्ती के लिए जो अप्लाई करने का प्रोसेस है वो सिर्फ आपका वॉक इन इंटरव्यू के माध्यम से रहेगा, यानी कि आपका सीधी भर्ती के माध्यम से चयन होने वाला है। आपका सीधा इंटरव्यू होने वाला है और चयन प्रक्रिया में आपका इंटरव्यू होगा। आप देख सकते हैं किस प्रकार आपका इंटरव्यू होगा।
सैलरी सत्रह हज़ार पाँच सौ से पैंतालीस हज़ार रुपये महीना आपको मिल रही है। उम्र सीमा अठारह से पचपन साल है और आयु सीमा में छूट है। आवेदन शुल्क की बात की जाए तो जनरल ओबीसी के लिए मात्र पाँच सौ रुपये है, जो कि नॉन रिफंडेबल है, जिसका पेमेंट आपको आप दे सकते हैं डिमांड ड्राफ्ट के द्वारा करना पड़ेगा। एस सी एस टी के लिए बिल्कुल फ्री है, ठीक है। और योग्यता की बात की जाए तो कक्षा दसवीं, I T I, बारहवीं और डिप्लोमा डिग्री पास सभी अभ्यर्थी जो हैं आवेदन कर सकते हैं। आवेदन जो है अठारह दिसंबर से तेईस दिसंबर तक चलेंगे, वो भी वॉक इन इंटरव्यू के माध्यम से सीधा आपको इंटरव्यू के लिए जाना है। वहीं पर ही आपको एप्लीकेशन फॉर्म, यहाँ पर आपको क्लिक करना है, आपके सामने एप्लीकेशन फॉर्म भी आ जाएगा। आप देख सकते हैं नीचे आपके सामने एप्लीकेशन फॉर्म है, इसको आपको लेके जाना होगा, ठीक है। तो अठारह से तेईस दिसंबर तक आपके इंटरव्यू चलेंगे। ये रहा एप्लीकेशन फॉर्म, इसको आपको डाउनलोड करना है, भरना है और आपको यहाँ पर पूरा एड्रेस मिलेगा, इसी एड्रेस पर आपको जाना होगा। यहाँ पर पिन कोड के साथ में पूरा एड्रेस दिया गया है। अठारह दिसंबर, उन्नीस दिसंबर, बीस दिसंबर और इक्कीस दिसंबर, बाईस दिसंबर और तेईस दिसंबर, आप देख सकते हैं सारी की सारी डेट यहाँ पर है, अलग अलग पद के लिए अलग अलग लोकेशन है, ठीक है। तो आज ही अप्लाई कीजिएगा। चलिए दूसरे नंबर की भर्ती की बात करते हैं, जो कि बड़ी भर्ती है म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन यानी कि नगर निगम की तरफ से। तो दोस्तों म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन नगर निगम से भी आ चुकी है नई भर्ती, अलग अलग पदों पर भर्ती है। असिस्टेंट स्टेशन ऑफिसर के पद हैं, सब ऑफिसर के हैं, ड्राइवर ऑपरेटर के हैं, फिटर कम ड्राइवर के हैं, फायरमैन रेस्क्यूअर के हैं और कुल मिला के तीन सौ पचास पदों पर भर्ती है। सैलरी अठारह हज़ार से छप्पन हज़ार रुपये महीना आपको मिल रही है। चयन प्रक्रिया में लिखित परीक्षा है और स्किल टेस्ट आपका होगा। वहीं उम्र सीमा जो है अठारह से बयालीस साल है और आयु सीमा में छूट भी है। यहाँ पर जो आवेदन शुल्क है जनरल ओबीसी के लिए एक हज़ार है, एस सी एस टी के लिए नौ सौ है। पेमेंट आप सभी को ऑनलाइन करना होगा। योग्यता की बात की जाए तो कक्षा दसवीं, बारहवीं और स्नातक पास सभी अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं, लेकिन जॉब लोकेशन नागपुर की रहेगी। आवेदन जो है छह दिसंबर से सत्ताईस दिसंबर तक चलेंगे। यहाँ से आप नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर आपको संपूर्ण जानकारी मिल जाएगी। कुछ कुछ समय आपको वेट करना होगा और आप देख सकते हैं सूचना आपके सामने है, ठीक है। पूरी जानकारी यहाँ पर दी गई है। बाकी अप्लाई करने का लिंक भी यहाँ पर है, आप यहाँ से सीधा अप्लाई भी कर सकते हैं। यहाँ पर आपको कुछ सेकंड वेट करना है और आपके सामने ऑनलाइन फॉर्म आ जाएगा। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं ये ऑनलाइन फॉर्म है जिसको आज ही भर करके आपको सबमिट करना है। इसको स्टेप बाय स्टेप पूरा भरना होगा, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं एक और नई भर्ती की। तीसरे नंबर की जो भर्ती है वो है बॉम्बे हाईकोर्ट की भर्ती। तो दोस्तों बॉम्बे हाईकोर्ट की तरफ से इस साल दो हज़ार तेईस की आ चुकी है नई भर्ती। यहां पर जो पद है जूनियर क्लर्क और पियोन के पद हैं। पांच हजार सात सौ तिरानवे पदों पर भर्ती निकाली गई है, जिसके आवेदन सिर्फ आपसे ऑनलाइन मांगे जा रहे हैं। सैलरी अठारह हजार से छप्पन हजार रुपये महीना आपको मिल रही है और बॉम्बे महाराष्ट्र की जॉब लोकेशन है। उम्र सीमा में अठारह से अड़तीस साल के सभी अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं और आयु सीमा में छूट भी है। आवेदन शुल्क जनरल ओबीसी के लिए एक हज़ार है, एस सी एस टी के लिए नौ सौ है, जिसका पेमेंट आप सभी को ऑनलाइन करना होगा। योग्यता की बात की जाए तो सातवीं से दसवीं, बारहवीं और स्नातक पास सभी अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं इन भर्तियों के लिए और इसके आवेदन चार दिसंबर से अठारह दिसंबर तक चलेंगे। यहाँ पर आपको क्लिक करना है, आप देख सकते हैं अलग अलग पदों पर जो भर्ती है उनकी पूरी जानकारी है, कितने कितने पद हैं, वेतन आपको कितना मिल रहा है, योग्यता क्या रहेगी, सभी जानकारी है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं, चौथे नंबर की भर्ती की बात करते हैं जो कि रेलवे की तरफ से निकाली गई है। जैसा कि दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं नॉर्थन, आप देख सकते हैं आरआरसी नॉर्थन रेलवे की तरफ से ये भर्ती निकाली गई है, जिसकी पूरी जानकारी हम आपको दे रहे हैं आज के इस वीडियो में। दोस्तों यहां पर जो पद जारी किए गए हैं, अप्रेंटिस के पद जारी किए गए हैं, तीन हजार तिरानवे पदों पर भर्ती निकाली गई है, जैसा कि आप यहां पर देख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, इन भर्तियों के आवेदन सिर्फ आपसे ऑनलाइन मांगे जा रहे हैं। ऑल इंडिया के सभी अभ्यर्थी, महिला पुरुष, मेल फीमेल, लड़के लड़कियां जो हैं आवेदन कर सकते हैं। चयन प्रक्रिया में केवल आपका इंटरव्यू होगा और सीधी भर्ती होगी। सैलरी एज पर रूल्स आपको मिल रही है। आरआरसी नॉर्थ रेलवे की जॉब लोकेशन है। उम्र सीमा पंद्रह से चौबीस साल है। आयु सीमा में छूट है। आवेदन शुल्क सभी के लिए फ्री है। योग्यता में कक्षा दसवीं, बारहवीं और आईटीआई पास सभी अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं। आवेदन जो है ग्यारह दिसंबर से एक जनवरी तक चलेंगे और यहां से आप सीधा अप्लाई भी कर सकते हैं। ये रही सूचना आपके सामने। ठीक है, चलिए अब आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं एसबीआई की नई भर्ती के बारे में। तो दोस्तों State Bank of India SBI की तरफ से सर्कल बेस्ड ऑफिसर की भर्ती आ चुकी है। पाँच हजार दो सौ अस्सी पदों पर भर्ती है। आवेदन सिर्फ आपसे ऑनलाइन मांगे जा रहे हैं। ऑल इंडिया की भर्ती है। चयन प्रक्रिया लिखित परीक्षा के माध्यम से। सैलरी छत्तीस हजार से तिरसठ हजार रुपये महीना आपको मिल रही है। वहीं जॉब लोकेशन संपूर्ण भारत की है। उम्र सीमा अठारह से तीस साल है। आयु सीमा में छूट भी है। आवेदन शुल्क जो है यहाँ पर जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए सात सौ पचास है। एससी एसटी पीडब्ल्यू के लिए फ्री है। पेमेंट आपको ऑनलाइन करना है। योग्यता में स्नातक पास सभी अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं और आवेदन सत्रह दिसंबर तक चलेंगे। ठीक है, यहां से आपको क्लिक करना है, सूचना आपके सामने आ जाएगी। कुछ सेकंड वेट करना है, ये रही सूचना। और यहां से आप क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं सत्रह दिसंबर तक आप जो है ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। ये रहा ऑनलाइन फॉर्म। ठीक है, आज ही भर के सबमिट कीजिएगा। अब एक और नई भर्ती की बात करते हैं जो कि कोल इंडिया की तरफ से निकाली गई है। जी हां दोस्तों, सेंट्रल कोलफील्ड लिमिटेड की तरफ से भी आ चुकी है नई भर्ती। जूनियर डाटा एंट्री ऑपरेटर के पदों पर यह भर्ती है। दो सौ इकसठ पद यहां पर जारी किए गए। इसके आवेदन सिर्फ आपसे ऑफलाइन मांगे जा रहे हैं, बाई पोस्ट ही। ये जो भर्ती है ऑल ओवर इंडिया की भर्ती है। सैलरी पंद्रह हजार से छत्तीस हजार रुपये महीना आपको मिल रही है। चयन प्रक्रिया में लिखित परीक्षा और प्रोफिशिएंसी टेस्ट आपका रहेगा। उम्र सीमा अठारह से एज पर नॉर्म से। आवेदन शुल्क बिल्कुल फ्री है। योग्यता में कक्षा दसवीं पास सभी अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं इस भर्ती के लिए और आवेदन जो है तेईस दिसंबर तक चलेंगे। यहां से आपको क्लिक करना है, सूचना आपके सामने आ जाएगी और आप सूचना को चेकआउट कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं। इसके नीचे आपको एप्लीकेशन फॉर्म भी दिया गया है, आपको नीचे आना होगा और यहां से आप देख सकते हैं ये रहा एप्लीकेशन फॉर्म। इसको आज ही भर के सबमिट कीजिएगा। यहां पर आपसे आवेदन मांगे जा रहे हैं। अब एक और नई भर्ती की बात करते हैं जो कि बिजली विभाग की तरफ से निकाली गई है। जी हां दोस्तों, महाराष्ट्र बिजली विभाग की तरफ से विद्युत सहायक के पदों पर बड़ी भर्ती निकाली गई है। एक हजार नौ सौ तीन पदों पर भर्ती है, जिसके आवेदन सिर्फ आपसे ऑनलाइन मांगे जा रहे हैं। आवेदन शुल्क जो है जनरल ओबीसी के लिए पाँच सौ है, एससी एसटी के लिए अट्ठाईस सौ है। पेमेंट आप सभी को ऑनलाइन करना होगा। यहाँ पर जो उम्र सीमा है अठारह से अड़तीस है और आयु सीमा में छूट है। महाराष्ट्र की जॉब लोकेशन है। योग्यता में कक्षा दसवीं और आईटीआई पास सभी अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं। आवेदन दस दिसंबर तक चलेंगे और ये रहा लिंक अप्लाई करने का। ठीक है, यहाँ से आप क्लिक करके अप्लाई कीजिएगा। एक और नई भर्ती है दोस्तों, आप देख सकते हैं फॉरेस्ट डिपार्टमेंट यानी कि वन विभाग की तरफ से निकाली गई है। ये जो भर्ती है बीट फॉरेस्टर के पदों पर भर्ती है, पाँच सौ चालीस पद हैं। आवेदन सिर्फ आपसे ऑनलाइन मांगे जा रहे हैं। मेल फीमेल सभी अभ्यर्थियों के लिए भर्ती है।
सैलरी उनतीस हज़ार दो सौ से बानवे हज़ार तीन सौ रुपये महीना आपको मिल रही है। कर्नाटका की जॉब लोकेशन है। उम्र सीमा अठारह से बत्तीस है और आयु सीमा में छूट है। चयन प्रक्रिया में फिजिकल टेस्ट, फिर लिखित परीक्षा, फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, फिर मेडिकल टेस्ट आपके होंगे। योग्यता में पीयूसी पास अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं। आवेदन केवल तीस दिसंबर तक चलेंगे। यहाँ से आपको क्लिक करना होगा, सूचना आपके सामने आ जाएगी, बारीकी जानकारी लेकर के अप्लाई कर सकते हैं। एक और नई भर्ती है जो कि स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया की तरफ से है, सेल की तरफ से। दोस्तों यहाँ पर प्रोफिशिएंसी ट्रेनिंग ऑफ नर्स की वैकेंसी निकाली गई है, पीटीएन की, जो कि सत्तावन पदों पर भर्ती है। वॉक इंटरव्यू के माध्यम से आपका चयन होने वाला है। सीधा आपको इंटरव्यू के लिए जाना है, आपका चयन हो जाएगा। ऑल इंडिया की भर्ती है। चयन प्रक्रिया में केवल आपका इंटरव्यू है। सैलरी दस हज़ार रुपये महीना है और steel authority of India SAIL Durgapur की जॉब लोकेशन है। उम्र सीमा अठारह से तीस साल है, आयु सीमा में छूट है। योग्यता में बीएससी नर्सिंग पास कैंडिडेट्स आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों इन भर्तियों के अलावा और भी नई भर्तियां हैं जिसकी जानकारी सीधा आप हमारी वेबसाइट से ले सकते हैं, अप्लाई भी कर सकते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।